दोस्तों, अगर आप भी परीक्षा को लेकर परेशान हो चुके हैं तो दोस्तों ये वीडियो आप सभी छात्रों के लिए है, क्योंकि दोस्तों ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय की ओर से अगर आप B A, B S C, B com कर रहे हैं, या दोस्तों आप अगर आप पार्ट वन के छात्र हो या पार्ट टू के या पार्ट थर्ड के, या दोस्तों आप पीजी भी कर रहे हैं, तो ये आप सभी छात्रों के लिए इन्फॉर्मेशन है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं बिहार में परीक्षाओं पर लगी है रोक। दोस्तों पूर्ण रूप से आप लोग का परीक्षा नहीं होगा, ऐसी बात नहीं कही है, कुछ दिन के लिए डेट बढ़ाया गया है। तो चलिए आपको सारा अपडेट यहाँ पे देने वाले हैं और साथ ही सारा नोटिस का अपडेट आपको Telegram चैनल पर मिलने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए, बिहार में सभी प्रकार के कॉलेज, तकनीकी शिक्षण संस्थान और ग्यारहवीं बारहवीं तक के स्कूलों को छोड़कर अन्य सभी स्कूल, कोचिंग, ट्रेनिंग और शैक्षणिक संस्थान बंद रहेंगे। इस अवधि में विश्वविद्यालय, विद्यालय और विश्वविद्यालय द्वारा किसी भी प्रकार का एग्जाम नहीं लिया जाएगा। तो आप लोग यहाँ पे देख चुके हैं। तो इसी प्रकार से किसी भी तरह का एग्ज़ाम हो अभी नहीं लिया जाएगा। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो नोटिस 5 जुलाई को जो पब्लिश किया गया था उसी को यहाँ पे अपडेट किया गया है। तो दोस्तों ये आप लोग देख सकते हैं, बिहार सरकार गृह विभाग के द्वारा इस नोटिस को जारी किया गया है 20 जुलाई को। दोस्तों इसमें बताया गया है कि 5 जुलाई को जो पब्लिश किया गया था नोटिस, उसमें बदलाव किए गए हैं। तो दोस्तों क्या-क्या बदलाव किए गए हैं हमने आपको पहले बता दिए हैं। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पे बता दिया गया है कि बिहार में जितने भी शैक्षणिक संस्थान हैं वो बंद रहेंगे। इस अवधि में विश्वविद्यालय एवं विद्यालय पूर्ण रूप से परीक्षा नहीं लेगी। इसके साथ ही बताया गया है अगर टेंथ या ट्वेल्थ के छात्र हैं तो उन सभी का 50% से कॉलेज ओपन रहेगा और उससे ऊपर वाले जितने छात्र हैं, शिक्षण संस्थान है, सब खुले रहेंगे, लेकिन 50% के साथ ही खुले रहेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे कंफर्म नहीं बताया गया है अगर पार्ट वन या पार्ट टू या पार्ट थर्ड वाले स्टूडेंट का की परीक्षा नहीं होगी, तो इसलिए आप लोग जो छात्र खुश हो गए हैं, क्योंकि हमने देखा है कि बहुत सारे छात्र कह रहे हैं कि प्रमोट कर दिया गया है, तो ऐसी बात नहीं है, आप सभी छात्र को प्रमोट नहीं किया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं परीक्षा को लेकर रोक लगाई गई है, बस इतना ही कहा गया है। तो दोस्तों आगे चल के आप लोग का एग्ज़ाम हो सकता है, तो अगला जो नोटिस जारी किया जाएगा बिहार सरकार की ओर से, वो नोटिस आपको 7 अगस्त को जारी किया जाएगा। उसके बाद ही दोस्तों आप लोग को परीक्षा को लेकर नई अपडेट दिया जाएगा। तो दोस्तों I hope इस वीडियो में आपको सारी जानकारियाँ मिल गई होगी और चैनल पर पहली बार आए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपना एग्जाम की तैयारी करने के लिए रेखा प्रकाशन का गैस पेपर जाके मार्केट से ले सकते हैं, जहां पे दोस्तों अगर पार्ट वन या पार्ट टू या पार्ट थर्ड वाले स्टूडेंट की बात करें तो आपको इस बार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछने की संभावना है, तो इसके लिए रेखा प्रकाशन के गैस पेपर में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दे दिया गया है। इसके साथ ही आप लोग का ऑनर्स पेपर में वीवीआई क्वेश्चन और साथ ही इस बार प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन हैं सारे इंक्लूड किए गए हैं और इस बार जो क्वेश्चन पूछने की उम्मीद है ये भी इंक्लूड किए गए हैं, तो आप लोग के लिए अच्छा होने वाला है, तो जाके परचेज कर सकते हैं।
और दोस्तों अगर अभी भी किसी प्रकार की समस्या है तो आप लोग नीचे कमेंट कर सकते हैं। और दोस्तों जो छात्र का अभी तक एग्जामिनेशन फॉर्म नहीं भर पाए हैं उनके लिए एक बार ज़रूर डेट जारी किया जाएगा। तो आप लोग चैनल पे पहली बार आए होंगे, सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि अपडेट मिलते ही आप लोग को अपडेट दे दिया जाएगा, यूट्यूब चैनल के माध्यम से हो या Telegram चैनल के माध्यम से। तो अगर आप लोग Telegram चैनल पर नहीं जुड़े हैं तो जल्द जाइए Telegram विजिट कीजिए और Telegram जरूर जुड़ जाइए। और साथ ही जितने भी नोटिस हमने यहाँ पे आपको स्क्रॉल करते हुए दिखाया है, सारा नोटिस वहाँ पे हमने अपलोड कर दिया गया है। तो इस प्रकार से सारी जानकारी आप लोग ले सकते हैं। फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। धन्यवाद।